आज मैं आपको बताऊँगा कि लेप्टोप में माइक किस तरीक से क्नेट कर सकते है with zero noise background जिसमें आपको background में कोई भी noise नहीं आएगी आप easy video record कर सकते हैं live streaming कर सकते हो उसमें मैं आपको बताऊँगा plugin के बारे में और मैं आपको बताऊँगा कि अपना माइक कि तरीक से क्नेट करना है तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए होता है कि यह हमारा क्या है यह माइक है और यह है audio adapter अगर आपके जो laptop है उसके अंदर कोई option नहीं है कि आपका जो यह माइक है यह direct 3.5 mm जेप का माइक का support होता है अगर आप वहाँ पर नहीं लगा सकते हो तो इसके लिए आता है audio adapter तो यह ENT का है तो यह बहुत अच्छा audio adapter है तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हो जैसे यहाँ पर option दिया हुआ होता है तो आप यहाँ पर इसे क्या है connect कर सकते हो अब जैसे इसके अंदे से यहाँ पर connect करोगे अब इस अपने laptop के USB 3.2 में या किसी भी port में इसको लगा सकते हो अब जैसे हम इसको लगाएगे तो क्या है माइक हमारे इसमें laptop में connect हो जाएगा अब जैसे कि मैं इसे लगाता हूँ यहाँ पर यह मैंने इसे pin-up किया अब मैंने इसे यहाँ पर pin-up कर दिया है तो यहाँ मेरा क्या है laptop में connect हो चुका है अब मुझे कैसे पता चलेगा कि मैरा mic laptop में connect हो चुका है तो मुझे जाना है यहाँ पर control panel में और control panel में मुझे जाना है sound में अब मैं जैसे sound में जाता हूँ तो यह एक window pop-up हो जाएगा तो यहाँ पर एक है recording का option तो जैसे recording का option पर click करता हूँ तो यहाँ पर मुझे जो option देखने को मिलेगे system mic, stereo mic, headset और एक है microphone system mic जो है यहाँ पर दो mic open हो चुका है एक तो मेरा microphone है जो USB के दुवारा connect है और दूसरा क्या है system mic है तो अगर मैं अपने system का mic यूज़ करना चाहता हूँ तो मुझे इसमें से है disable कर जया है और मैंसा अब यहाँ पर okay कर देता हूँ तो अब मेरा एक ही mic वर करेगा जो की microphone है मतलब मैं input जो भी अपने laptop में input वही दूगा वो अब इसके दुवारा जाएगी मेरे microphone के दुवारा तो इस तरीके से क्या है हम अपना mic क्या है laptop में connect कर सकते हैं तो पहले step है यहाँ पर OBS open करूगा अब मैं यहाँ पर OBS open करता हूँ तो अप मैं OBS के अंदर अपने is mic को किस जो मैंने अपने laptop में connect किया है अप मैं से OBS के अंदर जो हे video recording में इसको enable करना है और जैसे की यहाँपर मेरा scene है मैंने आगर आपको OBS के बारे मैं जानना है कि OBS scene source audio mixer की से पर मैंने फुल टोडो रे बनाया हुआ है अगर कोई प्रोल्म आता है तो आप मुझे केमेंट जूरू करना मैं आपकी जूरू है तो अब मुझे यहां पर सीन टू में जाता हूं सीन टू में जैसी मैं गया यहां पर सोर्स में सोर्स को डिलीट कर देता हूं यहां से मैं source को मैंने यहाँ से remove कर दिया तो अब यहाँ पर डो, एक है desktop audio और एक है mix audio तो मै ऑड hero mixer में hide कर देता हूँ पर तो अब क्या है मैंने यहाँ पर क्या है पुरी audio clean कर दिया है म comments कर दिया है मुझे अपनी display को capture करना है अपनी display को record करना है तो मैं यहां से source लोगा और मैंने यहां पर source लिए display capture यहां पर आ चुका है और मैंसे फुल यहां पर transform में जाके इस पर को अब में जाए से ऐ का जरा एलो दिएे का चानी के लिए मुझे चाहाफुख लेकर आनी के लिए मुझे क्या करना होगा मुझे जााना होगा यहाँ पर. अब मैं जैसे ओडिट जाता ओ, यहाँ पर दिवा lire पर पे इस माईक और जैसे मेरी आवाल आईगे, हेलो हेलो हेलो, आप देख सकते हो जैसे कि यहाँ पर audio input, तो यहाँ पर क्या है, यह वाइब्रेट कर रहा है है हेलो हेलो, तो अब क्या है perfectly मेरा माइक जो है यहाँ पर connect हो चुका है तो मुझे क्या करना है जब मैं बोलू तो मेरी voice जो है एकदम perfectly आनी चाहिए तो मुझे उसके लिए क्या है एक plugin डाउनलोड करना पड़ेगा जो की बहुत ही powerful है तो इस plugin का नाम है यहाँ पर अब जैसे कि मैं आपको यह चीज़ी और बता देता हूँ यहाँ पर जैसे कि मैं इस पर click करता हूँ और मैं audio पर यहाँ पर जाता हूँ तो मैं यहाँ पर क्या है यह बहुत सारे फिल्टर लगा सकता हूँ जैसे कि यहाँ पर three band equalizer, compressor, spender, gain है औ और यहाँ पर एक option है plugin का, तो मैं इसे plugin करता हूँ तो यहाँ पर select plugin, तो एक मैं अभी AI OBS का audio filter है, एक plugin है audio का OBS का, अगर मैं जैसे इसे यहाँ पर use करूँ हाँ तो मैं अपनी background noise सारी remove कर सकता हूँ और अपनी voice को बहते तरीके से optimize कर सकता हूँ, तो अब मैं उस plugin को download करता और यहाँ पर इसे करके दिखाता हूँ कि मैं किस तरीके से connect करके दिखाता हूँ कि अपनी voice को किस तरीके से perfectly मैं यहाँ पर optimize कर सकता हूँ, तो मैं जाता हूँ, यहाँ अपर, मैं गया है यहाँ पर Google में, अब आपको गोगल में सर्च करना है गोयो वोई सेप्रेटर अब जैसी कि गोगल में आप गोयो वोई सेप्रेटर वो करोगे तो यहां पर एक पिलागिन आएगा तो मैं इसे यहां पर यहां आया है तो यह जो है गोयो सेप्रेटर अब गेट नाव यह एगनम फ्री है ओपन प송पर में लोगिंग कर दिया अब क्या है मे मुझे मेड्र इमेल पर डाउंलॉड लिन्क कर देगा तो आप मुझे सब्सक्राइब विज Sehr कर देगा मैं अब यहां पर अपर आ चुका है तो इसनी यहाँपर रिया है तो जैसे है मेरा मैक है एपल है विंडव दो कि लिए डाउलोड करना है तो मुझें विंडव कि लिए यहाँ पर क्या है से ओपन कर देता हू swims और यहाँ पर क्या है open हो गया है अभी डाउनलोड हो चुका है अब मी इस doubles and कर देता हूं मैंसा मुझे जाना यहाँ पर और अब अब है इसे में इसे यहां से क्या है ? डान्वॉर्ड कर लेता हूं, अबने से में इसे यहाँ से डान्व्ड पर कर लिता हूं अब मैं जया है ? अब मैं जा तो अपने OBS में और OBS में मैं यहाँ पर जाता हूँ फिल्टर में जैसे मैं फिल्टर में ओपन किया अब यह क्या है देखो फिल्टर में यहाँ पर क्या है यह यहाँ पर आ चुका है फिल्टर में जैसे कि यहाँ पर प्लीज सिलेक्ट ए प्लेगिन तो अब क्य है एक है ambiengt, एक है voice और एक है voice reverb, तो जैसे पर अब ैटिटिंग मैंने आपनी कर लिолिए है, अम हैसे यहांपर बन करता हुँ, हेलो, हेलो, हेलो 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 तो अब देख सकते हो कि मैंने इसे यहां पर कर दिया अपना जो प्लेगिन था है एई प्लेगिन मैंने उसको भी इसकंदर एंटर कर दिया है और अगर अब अब इससे आप रिकोर्डिंग करते हो अपनी स्क्रीन की रिकोर्डिंग करते हो उसे चेक करते हो मैं आपको बताते हो इसमें कैसी voice आ रही है, अब मैं यहाँ पर से skin recording कर देता हूँ Hello, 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 1, 2, 3 टेस्टिंग, Hello, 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 Hello तो आप देख सकते हो, मेरी जो voice आ रही है ये मेरी voice आ रही है laptop से, तो आप देख कितनी perfectly मेरी voice आ रही है, कहीं भी background noise नहीं है, कुछ नहीं है और एकदम perfectly ये run कर रहा है तो आपको कुछ नहीं करना है, अगर आपको अपनी obvious studio में, अपनी voice को clear करना है उसे optimize करना है, बस आपको अपने audio में जाना है और filter में जाना है, उसे plug-in को use कर लेना है ये सारी background noise increase कर देगा मालब सारी background noise को decrease कर देगा, और हमारी voice को optimize कर देगा और उसकी volume भी increase हो जाएगा और हमें perfect voice देखने को मिलेगी तो इस तरीके साब अपना जो है, mic को connect कर सकते हो, laptop में और obvious की voice है, उसको one single click में clean कर सकते हो without any fatal लगाए तो ये बहुत अच्छी तरीके सा work करता है ये जो plugin है, बहुत जबर से फिलगी plugin है, आप इसका जरू use करना वीडियो के लिए मुझे लाइक से subscribe जरू करना मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में